Hey guys, welcome back to another video of Quotient for you. I hope guys, आप सभी बहुत अच्छी होगे. दोस्तों, आज हम बात करने चाह रहे हैं Pi Network के बारे में and guys, Pi Network को लेके बहुत सारे, literally, बहुत सारे अपडेट्स आ चुके हैं और बहुत सारे खुशकबरी आप सभी के लिए आ चुकी है. और एक बहुत important बात आप simply उनसे पूछ सकते हो, और आज की date के अंदर अभी आपको name changes में problem आ रही है, और बहुत सारे लोगों को 7 steps में problem आ रही है, किसी का under process शो कर रहा है, बहुत सारे लोगों को अलग-अलग problem आ रही है KYC से, और KYC एक बहुत important role play करता है, as a Pi के लिए और Pi की main end की launching के लिए, तो आप सभी को problem आ रही है, तो आप जितना कर सकते हो, आपने उतना किया, ठीक है, और इस वाली वीडियो के अंदर मैं आपको step भी बताऊंगा कैसे करना है, और Pi Network ने एक official article निकाला है, जिसके अंदर उसमें सारे चीज़ों को discuss किया है, कि KYC में आपको कहा problem आ सकती है, और उ इंडिया के अंदर और बहुत सारी countries के अंदर Pi Network के trade fair को start किया जाएगा, जो इस वाली वीडियो के अंदर आपको accurate detail बता लगेगी, कौन से date को as a आपको देखने को मिलेगा, और बहुत सारी countries से important updates आ चुके हैं, और एक नई list निकली है, cryptocurrencies की, उसके अंदर top 10 के अंदर Pi Network को listed किया गया है, और उसके सासद guys एक बहुत important update है, अगर आप ये गलती करते हो, तो आपका जो account proper as a finish हो जाएगा, क्योंकि ये जो चीज है, बहुत ही जाजा एक तरीके से illegal हो जाएगी, क्योंकि आप अगर ये कर रहे हो, तो आपका जो account automatically finish हो जाएगा, तो आप Pi के साथ तो guys, आज का वीडियो में start करते हैं, एक छोटी सी request है, अगर आप हमारे चैनल पे new हैं, तो please subscribe करके notification bell को all पे जरूर प्रेस कर लें, चले guys start करते हैं, इस चलते हैं अपने first update की तरफ, यहां बताया जा रहा है, first update, do you want to hear a different Pi KOL voice on Saturday, so basically ये KOL है क्या, तो यहाँ पे मैं आप को बता दू, key option leader करके है, जहां पे बहुत सारे लोग आएंगे, अपनी बाते करेंगे, एक proper as a discussion होगा, important topics के उपर, और उस चीज़ को लेके यहां पे clarify किया है, just say he is a leader of some community and we are going to organize a Twitter space event on Saturday, तो ये Twitter space event को organize कर रहे हैं, जहां पे बहुत सारे important factor और बहुत सारे important topics के उपर बात करने वाला है, pie network की, as a, nfts के बारे में, blockchains के बारे में, kycs के बारे में, manage launching के बारे में, और बाकी future plans के बारे में, तो इन सभी चीजों के बारे में, यहां पे proper discussion होने वाला है, और हर community के लोग इस चीज में देखने को मिलेंगे, तो ये बहुत important as a होने वाला है event, जो आप भी इस चीज को देख सकते हो, and चलते हैं guys, most important update की तरफ, जो second most important update है, अगर आप ये गलती करते हो, तो आपका account proper finish हो जाएगा, जो मैं आपको starting में भी कहा रता, तो यहां पे साफ साफ लिखा है, scam alert, don't trust suspicious website, यहां पे लिखा है, correct pie official website, mindpie.com, you will never be asked to enter your pie, amnemonic be aware for being deceived, तो basically, यहां पे साफ साफ clear किया है, कि यह scam है, जहां पे कुछ ऐसी website है, जो की pie से relate नहीं करती है, बट pie जैसा उन्होंने interface बना रखा है, जिससे कि आपको लगता है, कि यह pie का official website है, और वहां पे जैसे यहाप enter करते हो, तो आपको कुछ इस type का देखने को मिलता है, जहां पे बोलता है कि pie network के air drops आ चुके हैं, और वहां पे कुछ details show करता है, और वहां पे फिर last में लिखता है, please connect to your wallet for verify to claim your reward, तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, कि बहुत सारे free के as a coins लेने के लिए, यहां पे वो simply क्या करेंगे, connect to wallet करेंगे, क्योंकि जिस तरीके से यह interface देखने क लग रहा है, आप सभी को पता लग रहा है कि एकदम यह organic है, बट यह बिल्कुल organic नहीं है, एकदम fake है, ठीक है, तो यहां पे जैसे आप connect wallet पे click करोगे, तो वहां पे पूछेगा, paste your past phrase to unlock your wallet, तो यहां पे आपको past phrase डालना पड़ेगा, जो कि 24 letters का होता है, ठीक है, उसको आप जैसे आपे enter करोगे, तो उसके बाद यह unlock with past phrase करोगे, उसके बाद यह unlock तो हो जाएगा, उसके बाद वो जो details होंगी आपकी, इस camera के पास छिली जाएंगी, और आपका account का access जो होगा, जितने भी आपके account में coins होगे, वो सारे उसके पास automatically shift हो जाएंगे, क्योंकि वो control करेगा, और उस situation के अंदर पाई जो code team है, या जो पाई official है, कुछ भी आपकी help नहीं कर पाएंगी, क्योंकि आपने सारा access किसी fake website किसी scammer को दे चुके हो, तो यह गलती अगर आप करते हो, तो आपका account वापस कभी नहीं आएगा, और आपने जितने साल mining की है, एक साल 6 मही सारी के सारी mining खराब हो जाएगी, और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं, जो पाई के साथ 3 साल से, 4 साल से mining कर रहे हैं, तो प्लीज ऐसी किसी भी website के अंदर enter ना करें, और पाई network कभी भी आपसे ये सब चीज़ें नहीं पूछता, और पाई का जो correct website है, minepy.com करके है, ठीक है, मैंने आपे एक clear कर दिया, एंड चलते हैं, next most important update की तरफ, जो की आप सभी को members बताने वाला हूँ, जहाँ पे की the real heroes of Pi team, तो यहाँ पे आदेस तो यह जो भी इतने लोग दिखाई दे रहे हैं, यह सारे members है, हर एक country के, जो Pi को perform कराते हैं, हर एक activities के लिए, ओके, एंड चल करने की बात की जारी है, और बहुत सारे लोग excited days को start करने के लिए, कि कैसी-कैसी features इंग को देखने को मिलेगा, और यहाँ पे एक बहुत important चीज़ बताने वाला हूँ, you are welcome to join the existing Pi News team, let us create Blynis, तो अब यह के time में, Pi News team के साथ, बहुत सारे लोग चाहों, तो आप जूर सकते ह तो उस चीज़ के लिए यहाँ पे Pi Network का official Twitter handle, जो कि 2.2 million fan following है, यहाँ पे इन्होंने officially clarify किया है, the join Pi hackton, read more details and instructions on how to participate, तो यहाँ पे आप कैसे participate कर सकते हो, इस चीज़ को लेके बात की गई है, और यहाँ पे लिखा है, check out how to vote for, तो यहाँ पे projects में आप कैसे vote कर सकते हो, उस च Pi News करके search करना है, ठीक है, उसके बाद proper उसका review आएगा, उस चीज़ को आप यहाँ पे पढ़के अपना voting कर सकते हो, ठीक है, तो इस type से आपको उस चीज़ को करना है, जो कि बहुत ही beneficial है आप सभी के लिए, and guys, अब हम चलते है, next update की तरफ, यहाँ बताया जा रहा है, one of the very useful program, this is cool, तो यहाँ पे अभी बहुत ही अलग-अलग level की चीज़े हो रही है, जो कि Pi Network के लिए बहुत important है, इसकी applications of KYC के लिए, और इसकी other activities के लिए, ठीक है, अभी हम सारी चीज़ों को यहाँ पे गवर करते है, सबसे important चीज़ यहाँ पे आप guys आ चुकी है, जाकि Pi का white paper ह और उसके साथ token model, mining mechanism, roadmap और KYC के बारे में हम बताया जा रहे है, जो कि 2023 का upgraded किया गया है, मतलब website के अंदर कुछ चीज़े, बहुत सारी चीज़े improve की गई है, और उसके अंदर KYC का एक अलग section है, जहाँ पे बहुत सारी चीज़े clear की गई है, कि कहां कहां problem आ रहे हैं किस तर worthless in 2023, let us work together, this is the latest chapter for pied white paper, यहाँ पे pied का latest white paper आ चुका है, जिस चीज़ को लेके हम ऐसा discuss करते हैं, तो यहाँ पे just यह open हो रहा है, and इस type का यहाँ पे आपको interface देखने को मिलेगा, ठीक है, तो यह सबसे पहले 11 मार्च 2022 को आया था, और इसको आज वापस update किया गया है, तो इस सबसे पहले यहाँ पे आप सभी को पता होगा, कैसे कैसे यह पाई आया, और यहाँ पे सबसे important चीज़ पाई का token modeling क्या है, जो कि अलग-अलग चीज़ों पे काम करता है, manage supply पे, pre-manage पे, इन सभी के उपर, lock up के उपर, जो कि आपके rewards के लिए होता है, nots के उपर, तो यह स सभी चीज़ों को लेके बात की जारी है, तो यहाँ पे supply और बागे सब चीज़े हैं, तो हम चलते हैं, सबसे ज़रूरी जो चीज़ है, अब भी के टाइम में, वो है KYC, ठीके, यहाँ पे बताया जारा है, pre-manage formula, तो कुछ-कुछ चीज़े यहाँ पे आपको बताई तो इन सभी चीज़ों को लेके यहाँ पे बताया गया है, तो इस वाले road map के अंदर बहुत सारी mostly चीज़ों को cover किया गया है, तो यह जो section है, management को लेके cover कर रहा है, जिसमें कि यहाँ पे आप सभी को देखने को मिल रहा होगा, जिसमें यहाँ पे open आपको लिखाऊं, तो test Snatch Face के अंदर बहुत सारी चीज़े हैं, जो किस टाइप से, as a wallet के अंदर, browser के अंदर, brainstorm के अंदर, upgrade की जा रही है, तो यह section पूरा पढ़ता है, वो पढ़ता है, आपका as a pie hackton को लेके, applications को लेके, ठीक है, और यहाँ पे बताया जा रहा है, pilot version of KYC app was introduced on the pie browser, तो pie browser के अंदर एक pilot करके version है, उसको improve किया जा रहा है, और basically आई चुका है, और उसको KYC के लिए importantly रखा गया है, ठीक है, और यहाँ मैनेंट की बात करें, तो मैनेंट को लेके, यहाँ पे बताया जा रहा है, कि in December 2021, the manant of pie blockchain will be go live, the migration of pie news balance from their phone account to be managed start during this period, KYC authentication of pie news proceeds, their balance migration to the manant, in order to allow sufficient time for millions of pie news to successfully complete their KYC verification, so basically KYC verification की बात की जारी है, जिसमें की दो periods होने वाले हैं, जो कि पहला यहाँ पे first होगा, farewell manant and close manant, जो की complete हो चुका है, जिसको pie मैं, जो की pie hat 10 है, नौतारी को आ चुका है, और जो दूसरा काम है, and then open manant, अब हमें वेट जो करना है, वो open manant का करना ह first इन्होंने period complete कर चुका है, और इसी के लिए थोड़ा काम बच रहा है, अब जो second important चीज होगी हो manant होगी, और manant से पहले जो चीज चल रही है, वो है KYC, जो कि आप सभी को पता है, ठीक है, तो यहाँ पे KYC को लेके बताया जारा है, लोगों कैसे कैसे अभी देखने को मि है, तो यहाँ पे बताया जारा है, basically, the pioneers of KYC and the migration by manant, only the small fractions of pioneers have been able to complete their KYC around the launch of manant, तो बहुत अभी limited लोगों का KYC complete किया जा रहा है, और बाकी सब लोगों का under process में show कर रहा है, और आपको मैं बता दू, अगर आपने name के अंदर, मतलब document के name के अंदर, और उसके अंदर fill कर रहा कुछ चीजों के अंदर, surname के अंदर या name के अंदर, तो वहाँ पे आपको issues हो सकते हैं, और इस चीज़ को लेके अभी pie ने कोई भी edit का option नहीं दिया है, तो हो सकता है, वहाँ से वो उस चीज़ को fail भी कर दे, ठीक है, ऐसा इनोंने खुद बताया है, ठीक है, अब हम चलते हैं, कुछ important चीजों के उपर, जहां पर बताया जा रहा है, KYC verification and manage balance, तो यहां पर mostly उन सभी चीजों की बात की जा रही है, जो कि KYC के process में क्या क्या चीज़े improve की गई है, तो यहां पर साफ साफ लिखा है, इनोंने कि यह वो चीज़े अलग कर रहे हैं, जो कि fake accounts हैं, और real accounts उसको बढ़ा रहे हैं, और इसका काम basically क्या है कि mostly wide area में, बहुत अलग तरीके से इस चीज़े को फैलाना है, और यहां पर इनोंने size भी लिखा है, किस तरीके से हो रहा है, the pie network, network in social network based and the mining rate has been five times of the far social media size grew on the 1K, 10K, 100 million and 1 million and 10 million engagement people, so basically यहां पर target कर रहे हैं, कि इतने लोगों को slot रखना है, एक लाग के असपास, फिर दस लाग के असपास, फिर एक करोड के असपास, ऐसे लोगों का इनोंने कुछ एजा रखा है, ठीक है, और यहां पर mostly बात एक चीज़ पर की जारी है, कि जो unfair accounts है, इसी वज़े से उनको problem हो रही है, कहने का मतलब यह है कि मान के चलो टोटल अभी 40-30 million के असपास active users है, जो scam accounts होंगे, वो भी 20-30 million, 40 million से उपर हो सकते हैं, तो इतने scam account है, तो आप समझे लो कि 80 million के असपास scam account होगे, तो real accounts तो automatically दब जाएंगे, क्योंकि scam accounts जो हैं, वो approve करने लगे, क्योंकि scam accounts में बहुत सारी गलतिया पता चलती है, और वो इस तरीके से design करते हैं, जिससे कि आपको पता भी नहीं चलता, ठीक है, तो ये सारी चीजे भी ये complete करते हैं, okay, and guys, अब हम चलते हैं next चीज के उपर, यहाँ पे अभी टाइम में हम देखते हैं, next जो update है, और जो KYC है, उसको लेके भी और चीजे clarify करने है, जो कि मैं आपक हेक्टन 2023, compared to the ingrate हेक्टन in 2021, this time here, obvious many pie utilities, तो यहाँ basically बात की जाएरे, 2021 में जब पाई हेक्टन आयता, और 2023 में कितना ज़र डिफरेंस है, तो do you know how to vote for your favorite pie D app, check out the video proficient operation process and complete the bonus that is helping for pie mining, तो यहाँ पे प्रोपर वीडियो है, जो कि मैं आपको पहले बता दिया है, जिस चीज के लगे आप proper as a voting कर सकते हो, and guys, अब हम चलते हैं, most important updates की तरफ, जिसमें आप सभी को बहुत exciting चीजें पता लगने वाली है, so यहाँ पे हम चलते हैं, next update की तरफ, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, pie network का एक proper यहाँ पे लिखा बढ़ा है, review blockchain web 3 आने वाला है, और उसके साथ internet back one global dimensions है, जिसके अंदर let's connect to, और यहाँ पे proper चीजें करने वाले हैं, जिसके अंदर यह crypto mining के बात करेंगे, wallets की बात करेंगे, kyc, nfts, marketplace, education, इन सभी चीजों की बात कर रहे हैं, जो कि यह simply एक तरीके से improve भी गर रहे हैं, और इन सब चीजों को लेके globally भी भी बात की जाए और यहाँ पर जो next update है, यहाँ पर आप देशते हो, कि pie network अलग-अलग जगाओ पर acceptable है, बहुत सारी ऐसी applications बना रहा है, railway applications हो गई, aeroplane applications हो गई, food services applications हो गई, और बहुत अलग-अलग type की applications है, उन सभी को यहाँ पर दिखाया जा रहा है, और आप guys यहाँ यहाँ पर देखो, price on athletics over time BTC, तो यहाँ पर आप देखो, pie का जो athletics exchange के अंदर, अब भी यहाँ पर कितना चल रहा है, 25,000 के आसपास यहाँ पर amount चल रहा है, आप यहाँ पर देखो धियान से, 25,000 के आसपास चल रहा है, USD के अंदर, यहाँ पर जो number 1 पर है, यह matrix करके है, और यहाँ पर यहाँ यह USA का है, और बाकी सब countries भी धीरे-दीरे कर रही है, इंडिया के अंदर भी आपको देखने को मिलेगा, और यहाँ पर QR system भी start का रहा है, जैसा कि आप सभी को पता है, और इस चीज़ को लेके proper transactions अभी की जा रही है, और पूरे world के अंदर इस चीज़ को लेके बहुत ज़ और दूसरी जीज़ है, जिनको steps में problem आ रही है, उसके लिए तो मैंने यह बताया था कि आप एक बंदे से connect कर सकते हो, या core team से बात कर लो, but मैं आपको एक बहुत important चीज़ हैता हूँ, यहाँ पर अगर आपको problem आ रही है, जैसे कि आपने 7 step complete कर चुके हो, फिर भी कुछ नहीं हो पारा, या third step, first step में problem आ रही है, या wallet migration में problem आ रही है, जो चीज़े मैंने बताया है, वो चीज़े हो गई, तो ठीक है, नहीं हो पारी, तो आप क्या करते हो, यह cozy pie कर गया है, यह जो की verified account है, यह जो है pie network को represent करते हैं, pie network के बारे में basically बताते हैं, ठीक है, तो यह pie आई के बारे में, तो आप simply यहाँ पर पूर सकते हो, तो DM में, तो यहाँ पर simply आपको कुछ नहीं करना है, आपको जाना है, और इंको DM कर देना है, और इंको proper बाद कर सकते हो, कि मेरी यह problem है, और मेरे को यहाँ पर issue आ रहा है, इस वाले step में, यह आपको बताएंगे, आपको भी ध्यान रखने होगी, चाहिए member भी हो, यह verified account है, तो इससे कोई problem नहीं है, बट आप अपनी चीजें पूछ सकते हो, कि यार में को यह problem हो रही है, तो यहाँ पर इसका answer कैसे होगा, और केतना time लगेगा, तो यहाँ पर यह आपको official real answer बताएंगे, क्योंकि यह member ह पाई के, तो इनको बहुत बहतरीन पता है, क्योंकि system के अंदर work कर रहे है, तो यह जो है cozy pie करके है, I hope आपको समझ में आया होगा, कि यह कितने helpful रहेंगे आप सभी के account के लिए, ठीक है, और guys इस चीज़ के लिए प्लीज एक like तो बनता है, और चलते है next update की तरफ, pie ने ब internet software, ऐसी हर एक चीज़ में बहुत improve कर रहा है, hackton को लेकि, hackton जो है guys, एक one of the best part है, hackton के बाद जो KYC है, उसके बाद है manage, तो इसलिए hackton को बहुत तेजी से complete किया जा रहा है, और यहाँ पे बहुत सारी footages share की जा रही है, जहाँ पे आप देखते हो pie किस तरीके से आगे जा open manage, तो basically KYC जो है still in progress में, तो बहुत सारी लोगों को ऐसा कुछ interface देखने को मिल रहा है KYC के regarding, जहाँ पे basically रिखा है, review in progress, review in progress, this will take a while, depends on your how many KYC well data are available in your religion, so basically यहाँ बात की जारी है, यहाँ पे एक ऐसी बात बोली है, जहाँ पे are available in your religion, तो इंड़ा के अंदर से आप अप्ल अप्लाय किया है, उसके बाद आपका number कौन से stage पर आएगा, ठीक है, और जिस country से आप apply करें, उस country के हिसाब से आपका slot fix किया जा रहा है, ठीक है, पहले random किया जा रहा था, कहीं से भी हो रहा था, अब क्या किया जा रहा है, किसी एक specific country जो है, उसी के हिसाब से किया जार, तो यह बहुत अच्छी चीज है, कि आपका जो number है, वो बहुत तेजी से पहले से बढ़ सकता है, ठीक है, तो यह चीज है यहाँ पर आपको best देखने को मिलेगी, और एक बहुत important news है, टॉप trending projects in Turkey के अंदर, last 24 hours के अंदर आप यहां दिस तो, पाई network चौथे नंबर पर आ गाना के अंदर है, पाटनर्शी पर प्रॉपर number दे रखा है, और यहाँ पर सारी चीज है, कौन को इसको sponsor कर रहा है, उन सभी के यहाँ पर नाम लिखे पड़े, और यह घाना के अंदर होने वाला है, और यू एस के अंदर अभी हो चुका है, अब इंड़ा के अंदर भी आपको देखने को मिलने वाला है तो काईस आप सभी बहुत एकसाइटू दो सब चीजों के लिए और इसमें जाके आप सिंप्ली स्पाटिसिपेट भी कर सकते हो एंड हम चलते हैं कुछ और न्यू नेक्स्ट अपडेट की तरफ तो यहाँ पे हम चले नेक्स्ट अपडेट की तरफ यहाँ पर दिस्तो लोग अपनी ट्वांजकशन कर रहे हैं as a अच्छे पाई के अमाउंट के अंदर तो यहां पे आप चेक कर ले ना और बहुत सारी countries के अंदर पाई के जो products हैं पाई के जो services हैं वो भी start की गई है जैसे कि आप आप देस्तों watches purchase की जा रही है यहां पे कुछ food items हैं उसको purchase किया जा रहा है और बागी सब यह footage आप यहां पे screen पे देखी रहे हो ठीक है और यह कुछ कहीं और का update है इंडिया के असपास का update लग रहा है तो जहां पे आप देखते हो कि बहुत सारे लोग हैं जो इस चीज़ को लेके crazy में बहुत सारे चीज़े posting भी गर रहे हैं इन सभी चीज़ों को लेके कि कितना यह authentic और कितना यह real है तो यहां पे आप सभी देखते हो कि migration को लेके बहुत सारे चीज़े complete की जा रहे है और यहां पे साफ सा बताया जा रहा है कि as per the pie manant approach launch date and a lot of activities making as a preparation for the open manant migration and mobile mining ongoing pie network will be transitions to open manant phase of manant talking down for firewalls of enclosed manant phase after the mass manant migration takes place and the pie ecosystem has involved efficiently तो यहां पे guys basically उनी सब चीज़ों की बात की जारी है जो कि mostly अभी के टाइम में 80-70% complete हो चुका है जो की pie hackton है और अभी जो बचा पड़ा है KYC के बास साफ साफ आपको यहां पे देखने को मिलेगा pie as a manant launching को लेके और बात की जाए pie के price को लेके तो pie का price अभी के टाइम में बहुत decent और बहुत अच्छा price देखने को आपको मिलने वाला है जो की ऐसा बहुत सारे news channels ने इस चीज़ को cover करते हो बताये कि $5, $10 इससे उपर ही pie का price रहने वाला है तो guys यह बहुत exciting चीज़ है आप सभी के लिए तो guys अगर आपको लगता है कि हाँ यह मेरे लिए best project है तो आप इसके साथ जोड़ सकते हो अगर आपको लगता है कि नहीं है तो आप इसके साथ नहीं जोड़ सकते हो ठीक है यह सब आपके उपर है आपको choice है आपकी क्या करना आपको क्या नहीं करना बस इस वाली वीडियो के अंदर आप सभी को सारे अपडेट्स देने थे